लेट जाईए रहाँ चलो आओ इदर सर क्या है इस बगाने की जरूरत तो नहीं है आप लोगों को पता है ना जब कोई नहसार्थ मूख से आपकी सहायता करता है तो सिर्फ आपका गुरू नहीं रह जाता वो आपका मित्र भी होता है आपका सहपाठी भी होता है आपका सहचर भी होता है और जो सबसे बड़ी बात ये है राजसर में कि उन्होंने कभी भी उस चीज़ी क्रेडिट लेने की कोशिश ही नहीं की क्या की? अगर हमें उनको कोई सम्मान लेना है उनको बड़े गिफ्ट देना है तो जो उनका सबसे प्रिय है अनुशाशन दे सकते हैं? अनुशाशन का पहला ताथपरे शुरू होता है कहां से? आपकी क्लैपिंग से जो सम्मान हम देते हैं सब के लिए पहले तो सर के बड़े के लिए मेरे बाद ही करेंगे नहीं तो आप क्या बजाते हैं आपको भी नहीं पता ठीक है? अगर आप सर को कुछ देना चाहते हैं तो सर फितना दीजिए कि जब वो बिना किसी एक्सपेक्टीशन के बिना किसी आसा के आपके पास सिर्फ आपको कुछ देने के लिए आते हैं तो आप उनको अपना अनुशाशन दीए सिर्फ इतना करिए जो वो कहते हैं उन्होंने क्या आप से कभी कुछ मांगा है? उनको क्या प्रॉब्लम है? क्या समस्या है? क्या तकलीफ है? क्या उन्होंने कभी अपनी तकलीफ आपको बताई? लेकिन एक दिन ग्राउंड उनने मिस किया और आपने हर चीज फॉलो करिए जो उपी सर कहते हैं जो राज सर कहते हैं राज सर सिर्फ आपको ये कहते हैं कि आप मियमित यहां आईए और वो सब कुछ करिए जो उपी सर कहते हैं आपको क्योंकि इसके अलावा आपको और कुछ नहीं चाहिए जनम दिन इसले नहीं होता कि हम किसी को बस थोड़ी सी खुशी दे और खतम कर दे जनम दिन होता है कि हमने अपने उद्देश के लिए एक वर्ष और पूरा कर लिया मतलब और एक साल का एक्सपीरियंस उनका बढ़ा जिसका फाइदा किसको मिलना है आप जब हो तो फाइदा उठाना है उठाना है अगर फाइदा उठाना है तो सम्मान करना सीथे बहुत से बच्चे हैं जब सर उनको कहते हैं ऐसा करो एक